Hello friends, मैं हूं सत्येंद्र के तिवारी दुबई से और स्वागत है आपका book summary store में। दोस्तों, आज एक ऐसा बुक लेके आया हूं जो बहुत फेमस बुक है और चाणक्य नीति उसको बोलते हैं। आप लोग लोगों ने भी सुना होगा चाणक्य के बारे में और स्पेशली चाणक्य ने बहुत सारे ऐसे नीतियां बना के गए हैं जो अगर हम अपने लाइफ में उतारें तो बहुत सारे हम अपने लाइफ हैप्पीली जी सकते हैं, सक्सेस हो सकते हैं और वो पूरा लाइफ पैटर्न हमारा चेंज कर सकते हैं अगर हम चाणक्य द्वारा दिए गए नीति को फॉलो करते हैं। दोस्तों, इससे पहले कि आप हमारे वीडियो में खो जाएं, कृपया हमारे चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो share ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, हम आपके लिए बहुत चुन चुन के वीडियो लेके आते हैं, word class बुक लेके आते हैं और उसको समराइज़ करके लेके आते हैं, जिससे आपको पूरा बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको कलेक्शन रखने की ज़रूरत नहीं है, सारे पन्ने पलटने की ज़रूरत नहीं है। वो काम हम करते हैं आपके लिए और बहुत ही कम टाइम में दस से बीस मिनट के अंदर हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि बुक की समराइज करके स्टेप बाय स्टेप बताते हैं कि उस बुक को अपने लाइफ में आप उतार के उससे फ़ायदा कैसे ले सकते हैं। दोस्तों, हमारा वीडियो थोड़ा कभी-कभी लंबा हो सकता है क्योंकि हम बुक के कंटेंट पे कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करते और बुक पूरा पूरा कवर करते हैं। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखना ज़रूरी है क्योंकि अगर लास्ट तक आप नहीं देखेंगे ये वीडियो को आपको समझ नहीं आएगा और उसको आप प्रॉपर तरीके से अपने लाइफ में उतार नहीं सकते। इसलिए वीडियो को पूरा देखिए और अगर पसंद आए तो subscribe कीजिए, like कीजिए और share ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है एक आपके share से किसी की लाइफ बन जाए जिसको इस बुक की ज़रूरत है। तो आइए बुक पे आते हैं। जैसे आप लोग जानते हैं, चाणक्य बहुत बड़ा उस समय के फिलोसफर थे, राजनीतिज्ञ थे और उन्होंने बहुत सारे सक्सेस की नीतियाँ बनाई थीं और वो नीतियाँ आज भी बहुत फेमस हैं। दोस्तों, शायद आपको पता होगा कि चाणक्य नीति सबसे पहले संस्कृत में लिखा गया था और उसके बाद में इसके बहुत सारे संस्करण बने। ये हिंदी में भी लिखा गया, इंग्लिश में भी लिखा गया और डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारे लैंग्वेज में ये चाणक्य नीति लिखा गया और पूरे वर्ल्ड वाइड ये बुक फेमस हुई। उस टाइम पे चाणक्य के बातों पे ध्यान दे के मौर्य वंश ने बहुत सारे साम्राज्य बनाए थे, बहुत सारे सफलताएं मौर्य वंश को मिली थी और चंद्रगुप्त मौर्य बहुत बड़ा साम्राज्य बनाए थे चाणक्य नीति को फॉलो करके। तो दोस्तों, आइए मैं आपको लिए लेके आया हूँ पंद्रह चाणक्य नीति, पंद्रह ऐसे चाणक्य नीति जो अगर आप डे टू डे अपने लाइफ में आप उतारते हैं तो ये बहुत आपको फ़ायदा करने वाली है। ये आपके लाइफ बना सकते हैं, आप सक्सेस हो सकते हैं, बिलियनियर्स हो सकते हैं और आप अपना खुशी से लाइफ जी सकते हैं। तो नीति one, education is your best friend. दोस्तों, चाणक्य कहते हैं कि अगर आप किसी को आप रियली फ्रेंड बनाना चाहते हैं तो आप अपने एजुकेशन को बनाइए, because दोस्तों इस दुनिया में कुछ भी फिक्स नहीं है, कुछ भी परमानेंट नहीं है, सब कुछ टेम्परेरी है। अगर किसी के आप फ्रेंड बनाते हैं तो वो फ्रेंड आपका जा सकता है, वो हो सकता है कि आज आपके साथ बहुत अच्छे बन रही है, साल दो साल एक साल छः महीने बाद आपके साथ नहीं बने। लेकिन अगर आप एजुकेशंस का बेस्ट फ्रेंड आप बनाएंगे तो आप बहुत सारे एजुकेशन से फ़ायदा ले सकते हैं और ये आपको कहीं नहीं जाएगा। ये आपके दुनिया के सबसे बड़ा एसेट्स हैं जो आपको आगे चल के बहुत फ़ायदा करने वाला है। तो चाणक्य बोलते हैं कि उनके फर्स्ट नीति में education is your best friend and आप एजुकेशंस को अपना बेस्ट फ्रेंड बनाएं और उसको हमेशा फॉलो करें। नीति number two, learn from others mistake. दोस्तों चाणक्य कहते हैं कि अगर आप सिर्फ ये सोचेंगे कि मैं मिस्टेक करूंगा और फिर मैं उससे सीखूंगा तो आपके लाइफ छोटी पड़ जाएगी और आप पूरे सीख नहीं पाएंगे। इसलिए आपको हमेशा ये ध्यान देना चाहिए कि दूसरे लोगों ने क्या मिस्टेक किया जिससे वो उससे आपको सीखना चाहिए। दोस्तों चाणक्य बोलते हैं कि अगर आपको सीखना ही है तो आप किसी के फेलियर से सीखिए। आप ये समझिए कि वो दूसरा कोई आदमी है, उसने क्या गलती किया जिससे वो फेल हुआ और उससे अगर आप लर्न करेंगे तो आप उस मिस्टेक को रिपीट नहीं करेंगे। अगर सिर्फ आप ये सोचें कि मैं मिस्टेक करूंगा और मिस्टेक करके मैं सीखूंगा तो आपकी लाइफ बहुत छोटी पड़ जाएगी और आप पूरी चीज़ें सीख नहीं पाएंगे। इसलिए हमेशा आप ये ध्यान रखिए कि दूसरों के मिस्टेक से आप सीखिए। नीति number three, never share your secret with others. Chanakya बोलते हैं दोस्तों कि आप अपना सीक्रेट किसी से आपको नहीं बताना चाहिए, ये सिर्फ आपको अपने आप में रखना चाहिए। आप कितना भी कोई आपका प्यारा हो, कितने भी आप किसी पे ट्रस्ट करते हैं, फिर भी आपको अपना सीक्रेट उसको नहीं बताना चाहिए, क्योंकि मौका आने के वक्त हो सकता है कि वो इंसान आपके सीक्रेट जानता होगा और उसका वो गलत इस्तेमाल कर सकता है और उससे आपको बहुत बड़ी परेशानी में डाल सकता है। तो चाणक्य बोलते हैं कि आपका जो भी सीक्रेट है, आपकी जो भी कमजोरियां हैं, वो हमेशा आप अपने आप में रखिए, किसी के साथ नहीं शेयर कीजिए। अगर आप किसी के साथ शेयर कर रहे हैं तो आप अपने आप को बहुत बड़ा प्रॉब्लम में डाल रहे हैं। नीति number four, before you start some work always ask yourself three questions. Chanakya बोलते हैं कि कोई भी आप काम अगर करने वाले हैं, करना चाहते हैं और स्टार्ट करने वाले हैं, तो सबसे पहले आप अपने आप से तीन क्वेश्चन पूछिए। मैं ये काम क्यों कर रहा हूँ और इसके क्या नतीजे हो सकते हैं और क्या मैं इससे सफल हो सकता हूँ। ये तीन क्वेश्चन आपको अपने आप से पूछना है अगर आप कोई भी काम शुरू करने जा रहे हैं। चाणक्य बोलते हैं कि अगर ये तीन काम अगर आप पूछते हैं तो आपकी जो माइंड है वो आपको एकदम करेक्ट आंसर करेगा और आप अपने माइंड को फॉलो कीजिए। अगर आपका माइंड बोलता है कि ये तीनों चीज़ें आपकी सटीक नहीं बैठ रही हैं तो आपको वो काम नहीं करना चाहिए, ऐसा चाणक्य बोलते हैं। चाणक्य कहते हैं कि ये तीन क्वेश्चन आपको ज़रूर पूछना चाहिए, चाहे आप कोई भी काम शुरू कर रहे हैं, चाहे आप बिजनेस कर रहे हैं, चाहे आप किसी के साथ कुछ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या कुछ भी ऐसी चीज़ें कर रहे हैं, ये क्वेश्चन आप अपने आप से ज़रूर पूछें बिफोर स्टार्टिंग your work. नीति number five, the fragrance of the flower spread only in the direction of the wind. दोस्तों बताते हैं जो चाणक्य हैं कि कुछ भी जब फूल की जो स्मेल है वो उस तरफ जाती है जिस तरफ हवाएं जा रही हैं। दोस्तों अगर कोई फूल है और उसकी जो खुशबू है, अगर आप देखेंगे कि जिस साइड से हवाएं जा रही हैं, जिस तरफ हवा जा रही है, उसी तरफ उसकी खुशबू जाती है। तो आप अगर अपने आप को जिस डायरेक्शन में आप जा रहे हैं उसी डायरेक्शन में आपकी जो खुशबू है, आपकी जो अच्छाइयाँ हैं वो उसी डायरेक्शन में जाएंगी, ऐसे चाणक्य बताते हैं। नीति number six, a man is a great by the activities only, birth has nothing to do with it. Chanakya बोलते हैं दोस्तों कि कोई भी आदमी है, कोई भी इंसान है, वो अपनी काबिलियत से अच्छा इंसान बन सकता है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो पैदा कैसा हुआ, वो किस जाति में पैदा हुआ, वो क्या कर रहा है और कहाँ से वो आया और कितना बड़ा पैदा हुआ या कितना छोटा पैदा हुआ। अगर वो इंसान अपने कामों से, अपने कर्मों से अच्छा बन सकता है, न कि कहीं अच्छे खानदान में या किसी बड़े घर में पैदा होने से। नीति number seven, humbleness is the root of self control. दोस्तों चाणक्य बताते हैं कि अगर आप हम्बल हैं, अगर आप डाउन टू अर्थ हैं और अगर आप हमेशा झुक के रहते हैं तो आप ये सीक्रेट जान लीजिए कि आप वो सेल्फ कंट्रोल अपने आप को कर पाएंगे। आप तभी अपने आप को सेल्फ कंट्रोल कर पाएंगे जब आप हम्बल रहेंगे। अगर आप हम्बल नहीं रहेंगे, अगर आप झुक के नहीं रहेंगे, अगर आप डाउन टू अर्थ नहीं रहेंगे तो आप अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। आप गुस्सा से परेशान हो जाएंगे, आप छोटी छोटी बात पे नाराज़ होंगे, अपसेट होंगे और आप अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। इसलिए अगर आप हम्बल रहते हैं, हम्बलनेस आपके अंदर है, तो आप सेल्फ कंट्रोल कर पाएंगे आप अपने आप को, और वो सेल्फ कंट्रोल आप अपने आप को कर पाएंगे तो आप उसके बहुत सारे फ़ायदा ले सकते हैं। नीति number eight, your feeling are your god and your soul is your temple. Chanakya बोलते हैं कि आपको कहीं भगवान ढूंढने के लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ना आपको मंदिर जाने की ज़रूरत है, ना मस्जिद जाने की ज़रूरत है, ना चर्च जाने की ज़रूरत है। आपका भगवान आपके अंदर है। अगर आप अपने आप से प्यार करते हैं, आप अपने फीलिंग से प्यार करते हैं, तो आपके अंदर आपका भगवान है। आपकी जो फीलिंग्स हैं वो आपका भगवान है, और जो आपका सोल है, जो आपका आत्मा है, वो आपका मंदिर है।
आप अपने आप के अंदर झांकिए, आप अपने आप से प्यार कीजिए, अपने भगवान को पूजिए, आप अपने फीलिंग्स को पूजिए कि आपका फीलिंग्स कैसा है और आपका सोल कैसा है, क्योंकि फीलिंग ही आपका भगवान है और सोल ही आपके मंदिर है। अगर आप अंदर से साफ नहीं हैं, अंदर से आप अच्छे इंसान नहीं हैं, तो आप कहीं भी जाइए, किसी मंदिर में जाइए, किसी मस्जिद में जाइए या किसी चर्च में जाइए, उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। आपको अपना भगवान खुद के अंदर ढूंढना चाहिए। हर किसी के अंदर भगवान छुपा हुआ है और शैतान छुपा हुआ है, इसलिए शैतान को आपको बाहर निकालना चाहिए। आप अपने भगवान को आपको आपके अंदर से निकालना चाहिए और अपने सोल को और अपने फीलिंग से प्यार करना चाहिए। नीति number nine, debt is a like a enemy. दोस्तों, जो कर्ज होता है वो आपका दुश्मन की तरह होता है, ऐसा चाणक्य बोलते हैं। चाणक्य बोलते हैं कि कभी भी आप अपने कर्ज को बड़ा नहीं होने दें, इतना बड़ा नहीं होने दें कि वो आप पे भारी पड़ जाए। उसको हमेशा छोटा रखें और जितना छोटा आप रखेंगे कि जब आप चाहें आप उसको मसल दें, क्योंकि जो डेबिट होती है, जो कर्ज कर्ज होता है, वो आपका एक दुश्मन होता है और वो दुश्मन को आप कभी भी स्ट्रांग नहीं होने दें। इस बात को आप ध्यान रखें कि कर्ज को जितना हो सके वो कम रखें, जिससे आप जब चाहें उसको आप मसल दें, इतना बड़ा ना कर दें, क्योंकि वो आपका दुश्मन है। वो जितना बड़ा होगा आपके लिए परेशानी क्रिएट कर सकता है। नीति नंबर टेन, लर्निंग्स। दोस्तों, चाणक्य बताते हैं कि लर्निंग्स जो है ये सबसे बड़ा टूल्स है आपके लाइफ में। आपको हमेशा लर्निंग करना चाहिए। आप हर किसी से सीख सकते हैं, हर जगह से सीख सकते हैं, हर टाइम आप सीख सकते हैं। जिस दिन आप अपना सीखना बंद कर देते हैं, आप अपने नॉलेज बंद कर देते हैं, उसी दिन से आप आपका ग्राफ गिरने लगता है सक्सेस का। तो इसलिए आपको हमेशा सीखते रहना है। सीखने का कोई उम्र नहीं होता, कोई टाइम नहीं होता और ना ही कोई उसके लिए एजुकेशन होती है, क्योंकि लर्निंग कभी भी की जाती है और ऑलवेज करना चाहिए, ऐसे चाणक्य बोलते हैं। नीति नंबर इलेवन, ओवर अटैचमेंट। दोस्तों, चाणक्य बोलते हैं कि आपको किसी के साथ इतना अटैचमेंट नहीं हो जाना चाहिए कि वो इंसान अगर आपके लाइफ से जाए तो आप पर रह ना पाओ। क्योंकि देखिए, हमारे यहाँ इमोशंस जो है वो इमोशंस से हम सोचते हैं, सही बात है, हमें सोचना चाहिए। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि इमोशंस गलत है, बट हमें किसी के साथ बहुत ज़्यादा अटैच नहीं हो, हो जाना चाहिए जिससे वो जाने के बाद हम जी ही ना सकें। क्योंकि जो आया है इस पृथ्वी पे वो जाएगा, ये हमें क्लियर समझना चाहिए। इसलिए कभी भी किसी के साथ बहुत ज़्यादा अटैचमेंट नहीं होना चाहिए, नहीं तो उसकी छोटी छोटी बातें बुरा लगने लगती हैं और उससे फिर हर्ट होने लगता है। उससे आप खुद ही अपने आप को आप हर्ट करेंगे और अगर अपने आप को आप हर्ट करेंगे तो आप अपने आप को नुकसान पहुंचाएंगे।
नीति number twelve, actual knowledge is not a confirm in book and possession. जो एक्चुअल नॉलेज है दोस्तों, वो कोई ज़रूरी नहीं है कि वो बुक से आए या किसी से आपको मिल जाए। दोस्तों ये नॉलेज कहीं से भी मिल सकता है, ये आपका एक्सपीरियंस से मिल सकता है, आपके पढ़ने से मिल सकता है, आपके किसी एक्सपीरियंस से मिल सकता है। नॉलेज हमेशा हर जगह से आ सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है कि उसके लिए आपको किताबें पढ़ने की ज़रूरत है या सिर्फ आप किताबें पढ़ेंगे तभी आपको नॉलेज मिलेगा। नॉलेज बहुत तरीके से आपके पास आ सकते हैं और नॉलेज आपको हमेशा इकट्ठा करना चाहिए। आप अपने नॉलेज को हमेशा रेज करते रहना चाहिए जिससे आप सक्सेस हो सकें और आप बिलियनियर्स बन सकें। नीति number thirteen, leadership equals power. दोस्तों चाणक्य बताते हैं कि अगर आप लीडर्स हैं, अगर आपको पता है कि लीडरशिप क्या होती है, तो आपके पास पावर है, क्योंकि पावर ही लीडर्स को लीड करती है। अगर आप लीडर्स हैं, अगर आप लीड करते हैं अपनी टीम को, तो आपके पास वो पावर है जिससे आप जैसे चाहें वैसे आप अपने लाइफ जी सकते हैं, आप अपने आप को कंट्रोल कर सकते हैं, आप हैप्पीली अपना लाइफ जी सकते हैं, आप सक्सेस हो सकते हैं, बिलियनियर्स हो सकते हैं और जो चाहें वैसे आप अपने लाइफ को जी सकते हैं। इसलिए आपको हमेशा लीडर की तरह रहना है, लीडर की तरह सोचना है और हमेशा लीडर्स के पास पावर होता है। नीति नंबर फोर्टीन, ऑन लॉ। दोस्तों चाणक्य बोलते हैं कि आपको अपने लाइफ में खुद का एक लॉ बनाना चाहिए, खुद का एक कानून बनाना चाहिए। आपको अपने आप के लाइफ में खुद को कंट्रोल करने के लिए एक फॉर्मूला होना चाहिए, एक लॉ होना चाहिए, एक नियम होना चाहिए जो आप खुद आपको लिखना चाहिए और उसको आपको फॉलो करना चाहिए। जैसे आप अगर फॉलो नहीं करेंगे आपके लाइफ गलत डायरेक्शन में जा सकती है। एक वैसा ही है जैसे अगर आप गाड़ी आप चला रहे हैं और आप रूट को फॉलो नहीं कर रहे हैं, अगर आप प्लेन उड़ा रहे हैं और प्लेन में अगर आपको कंट्रोल नहीं है, अगर आप उसको उस डायरेक्शन में नहीं लेके जा रहे हैं जिस डायरेक्शन में प्लेन को जाना चाहिए, तो डेफिनेटली आप कहीं गलत जगह जा रहे हैं और वहाँ पे लैंड करेंगे जहाँ पे आपको नहीं जाना चाहिए था। इसलिए आपको अपने लाइफ में खुद का लॉ बनाना चाहिए और खुद का लॉ बना के खुद उसको फॉलो करना चाहिए। अगर ऐसे आप करते हैं तो आप अपने लाइफ को कम्प्लीटली चेंज कर सकते हैं, आप हैप्पी लाइफ जी सकते हैं और आप बिलियनियर्स बन सकते हैं। नीति नंबर फिफ्टीन, पावर मैनेजमेंट। दोस्तों चाणक्य बताते हैं कि आपको पावर मैनेजमेंट आनी चाहिए। आपके पास टीम है, अगर आप लीडर हैं, आपको खुद को मैनेज करना आना चाहिए, तभी आप अपने आप को मैनेज, I mean team को मैनेज कर पाएंगे, आप पावर को मैनेज कर पाएंगे। क्योंकि देखिए दिमाग एक पावर हाउस है। अगर आपको खुद को मैनेज करना है, खुद आपकी अपनी मशीन को मैनेज करना आता है, अगर आप अपने दिमाग को अच्छे तरीके से यूज़ कर पा रहे हैं, इस पावर हाउस को आप जैसे चाहे वैसे कंट्रोल कर पा रहे हैं, तो आप अपने आप को, दूसरों को भी दिमाग आप कंट्रोल कर सकते हैं, उनके पावर्स को आप कंट्रोल कर सकते हैं और उनके पावर्स का मैनेजमेंट आप कर सक कर सकते हैं। अगर आप बिजनेसमैन हैं, आपके पास एम्प्लॉय है, हंड्रेड टू हंड्रेड एम्प्लॉय हैं आपके पास, तो इतने सारे ब्रेन्स को, इतने सारे पावर्स को आपको कंट्रोल करना है और ये पावर मैनेजमेंट आपके अंदर होनी चाहिए। दोस्तों, आशा करता हूँ कि ये चाणक्य की नीति आपको पसंद आई होगी और इसको आप डे टू डे अपने लाइफ में उतारेंगे और आप अपने लाइफ चेंज कर पाएंगे और आप खुशी का लाइफ जी सकते हैं और आप बिलियनियर्स बन सकते हैं। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो like कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर करना नहीं भूलिएगा। Thank you.